नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, लगातार जम्मू kashmir में आतंकवादियों और उनका जो साथ देने वाले उनके हम परस्त लोग हैं, उनके खिलाफ लगातार जो गृह मंत्रालय है वो एक्शन की कार्रवाई कर रहा है। और इस बीच देखने को मिला है कि हुर्रियत के नेता के अवैध संपत्तियों पर बुलडोजर चला है। बता दें कि अनंतनाग में ये बुलडोजर चलाया गया है। बता दें कि जम्मू kashmir में आतंकवादियों और उनके हिमायतियों की कमर तोड़ने का सिलसिला लगातार जारी है। ताजा एक्शन आतंकियों का समर्थन करने वाले हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के नेता काजी यासिर पर हुआ है। अनंतनाग प्रशासन ने काजी यासिर की व्यावसायिक संपत्ति के एक हिस्से पर बुलडोजर चला दिया है। बता दें कि इससे पहले राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने बीते दिनों Srinagar में हुर्रियत के दफ्तर को अटैच कर लिया था। बता दें कि हुर्रियत के नेता अपने संगठन के गठन के बाद से ही भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल रहे हैं और इसके नेता रहे सैयद अली शाह गिलानी भी जिंदा रहने तक पाकिस्तान परस्ती का राग गाते रहे हैं। बता दें कि हुर्रियत के नेताओं पर अब ठोस और सख्त कार्रवाई हो रही है। देखने को मिला था कि इससे पहले राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि NIA ने बीते दिनों Srinagar में हुर्रियत नेता के दफ्तर को अटैच कर लिया था। टेरर फंडिंग से जुड़े एक मामले में दिल्ली की अदालत के निर्देश के बाद NIA ने Srinagar के राजबाग इलाके में All India Party Hurriyat Conference के कार्यालय को सील कर दिया था। हुर्रियत नेता अपने संगठन के गठन के बाद से ही लगातार भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल रहे हैं और कहीं ना कहीं जो उनका एजेंडा रहा है वो kashmir में अशांति फैलाना था और, और ऐसे कई सारे घटनाक्रम भी सामने आए हैं जिसमें जो कनेक्शन है वो सामने निकल करके आया है हुर्रियत का। इसी के साथ ही हुर्रियत के नेताओं पर अब सरकार ठोस और सख्त कार्रवाई कर रही है। इससे पहले मंगलवार को भी जम्मू kashmir प्रशासन ने अनंतनाग जिले में अतिक्रमण विरोधी अभियान चलाया था और इस दौरान दो पूर्व विधायकों और एक मुख्यमंत्री के उत्तराधिकारियों के कब्जे से जमीन वापस ली गई है। राज्य सरकार की संपत्ति पर बने पहलगाम गेस्ट हाउस को भी सरकार ने जब्त कर लिया है। बता दें कि बीते कुछ अरसे में जम्मू kashmir में आतंकी हमलों की घटनाओं में इजाफा हुआ था। प्रवासी मजदूर और कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग की ये तमाम घटनाएं हुई थी, जिसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah कई बार Srinagar दौरे पर भी गए थे और दिल्ली में भी जम्मू kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर Manoj Sinha को बुला करके उनके साथ बैठक भी की थी। अब इस बैठकों में Amit Shah ने सुरक्षा बलों को हर हाल में kashmir के आतंकवादियों और उनके मददगारों की कमर तोड़ने का निर्देश दिया था, जिसके बाद से ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई में तेजी आ गई है। बता दें कि जम्मू kashmir में सुरक्षा बलों की कार्रवाई में आतंकवादी भी लगातार मारे जा रहे हैं। पिछले साल 200 के करीब आतंकियों को आ, उनको सजा दी है, यानी कि उनको जहन्नुम भेजा जा चुका है। इसके अलावा आतंकवादियों के हथियार और रेकी कर मदद करने वाले ओवरग्राउंड वर्कर्स की भी ताबड़तोड़ गिरफ्तारी चल रही है। बता दें कि जम्मू kashmir से जुड़े संविधान के अनुच्छेद 370 के खात्मे और इसे केंद्र शासित क्षेत्र बनाए जाने के बाद पथराव की घटनाएं भी पूरी तरीके से बंद हो चुकी है और आने वाले दिनों में kashmir घाटी में अमन चैन पूरी तरीके से वापस आने के आसार दिखाई दे रहे हैं। यहां अब 1990 के दशक से चल रहा आतंक का वातावरण खत्म होने की राह पर नजर आ रहा है। बता दें कि बीते कुछ दिनों में जम्मू kashmir में आतंकी हमलों की घटनाओं में फिर से इजाफा देखने को मिला था। प्रवासी मजदूरों और इसी के साथ ही कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग की कई सारी ऐसी घटनाएं सामने आई थी। अभी हाल ही में देखने को मिला था कि कैसे नकाबपोशों ने आधार कार्ड और पहचान पत्र देख करके उन्हें निशाना बना दिया था और उनके ऊपर गोलियां भी चला दी थी। बता दें कि इन घटनाओं में लगातार इजाफा को देख करके गृह मंत्री Amit Shah ने भी जम्मू kashmir का दौरा किया था और जिसके बाद वहां के गवर्नर से मुलाकात भी की थी और बाकायदा दिल्ली में मीटिंग भी की गई थी। और इस बैठक के बाद से ही लगातार जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार है वो एक्शन के मोड में नजर आ रही है। आतंकियों के सफायों के साथ साथ उनके जो मददगार हैं उनके खिलाफ भी यह कार्रवाई की जा रही है। और जिस तरीके से देखने को मिला था कि पिछले दिनों NIA ने जो कार्रवाई की है, हुर्रियत के ऑफिस को अटैच किया था, तो इसके बाद अब जो उनके नेता हैं उनके शॉपिंग कॉम्प्लेक्स यानी कि उनके जो अवैध संपत्ति है उसको भी बुलडोज कर दिया गया है। पिछले कई दिनों से वहां पर आतंकवादियों को लेकर के और जो सरकारी जमीनों पर कब्जा किया गया है, इन तमाम चीजों को लेकर के वहां पर अभियान चलाया जा रहा है और उसे अतिक्रमण से मुक्त किया जा रहा है। इसी के साथ ही बता दें कि kashmir में जब से धारा 370 हटाई गई है वहां पर पथराव की जो घटनाएं हैं वो देखने को नहीं मिल रही है। इसके बावजूद कई सारे ऐसे विपक्षी नेता हैं जो कि लगातार इस कवायद में लगे हुए हैं कि एक बार फिर से जम्मू kashmir में धारा 370 को वापस लौटा दिया जाए। हालांकि जम्मू kashmir में ही भारत जोड़ो यात्रा का अंत भी हुआ, kashmir में ही वहां पर भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के विराम लगा और वहां पर राहुल गांधी ने लाल चौक पर तिरंगा फहराया और राहुल गांधी का ये कहना था कि आज kashmir में उन्होंने तिरंगा फहराया है और इससे वो चैन, अमन, शांति kashmir में वापस आएगी, इसी के साथ ही पूरे भारत में वापस आएगी। जिसके बाद से काफी ज्यादा लोगों ने उन्हें आड़े हाथों लिया था और लोगों का कहना था कि BJP के शासन में जम्मू kashmir से धारा 370 हटाई गई है, जिसकी वजह से आज छोटा सा छोटा बच्चा भी kashmir के लाल चौक पर तिरंगा फहरा सकता है। जम्मू kashmir में खुले होकर के तिरंगा हाथों में लेकर के घूम सकता है, ना तो उस पर पथराव होगा और ना ही इस तरीके की घटनाएं होंगी। अब इस चीज को लेकर के Congress पार्टी पर लोग निशाना भी साध रहे हैं और उनका कहना है कि यही चीज आपने पहले क्यों नहीं की जब kashmir में धारा 370 लागू थी। अब जब BJP ने धारा 370 हटा दी है, लगातार आतंकवादियों के खिलाफ वहां पर कार्रवाई कर रही है, तब इस तरीके से Congress पार्टी का वहां जाना और तिरंगा फहरा करके यूं कहना कि हम इस तरीके से kashmir में अमन और शांति का पैगाम लेकर के आए हैं, तो ये कौन सी बड़ी मिसाल है। इस चीज को लेकर के लोग राहुल गांधी को जितना ट्रोल कर रहे हैं तो उससे भी कहीं ज्यादा Congress पार्टी पर भी निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं और BJP और Modi सरकार की तारीफ करते हुए भी नजर आ रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से देखने को मिल रहा है कि लगातार गृह मंत्रालय इस वक्त एक्शन के मोड में है, तमाम जो NIA है वो भी सख्त से सख्त कार्रवाई कर रहा है आतंकवाद को लेकर के, आतंकवादियों के खिलाफ, और देश के हर ठिकानों पर जहां पर कि आतंकवादी हो सकते हैं और अपनी प्लानिंग को अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं, वहां पर लगातार छापेमारी की जा रही है और इनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है। जम्मू kashmir में कई दशकों से वहां पर आतंकवादियों को पनाह देने वाले ऐसे लोग भी थे, उनके ऊपर भी ये कार्रवाई चल रही है और लगातार गृह मंत्रालय एक्शन के मोड पर नजर आ रहा है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।